हाय हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, आज के Rail Karwaan में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ट्रेन चालकों को कैसे पता चलता है कि पटरियों पर किस तरफ जाना है। तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। आधिकारिक तौर पर कोई ट्रेन चालक नहीं है, नाम बदल कर loco pilot कर दिया गया। इसी तरह कोई गार्ड नहीं है, नाम बदल कर ट्रेन मैनेजर कर दिया गया। आपके द्वारा पूछे गए प्रश्न पर आते हैं। loco pilot रेल नेटवर्क के केवल एक विशेष खंड के लिए काम करते हैं। वे उस खंड में एल आर मतलब रोड लर्निंग लेते हैं और केवल उसी खंड के लिए काम करते हैं। loco pilot जिस दिशा में जाना चाहते हैं उस दिशा में मार्ग या दिशा नहीं बदल सकते। रेलवे ट्रैक पर पॉइंट को एक विशेष मार्ग पर सेट किया जाएगा। सेक्शन कंट्रोलर ट्रेन का मार्ग और ट्रेन को किस समय शुरू किया जाना है यह तय करेगा। वह उस विशेष स्टेशन मास्टर को निर्देश देगा कि किस समय ट्रेन थी। फिर एसएम अपने सिग्नलिंग पैनल के माध्यम से नीचे दृश्य में दिखाए अनुसार संकेत देगा। मुख्य कार्यालय या सेक्शन कंट्रोलर से निर्देश के अनुसार स्टेशन मास्टर ट्रेन को उस दिशा में जाने के लिए सिग्नल देगा। आगे बढ़ने या हरी बत्ती संकेत दिखाई देने से पहले पॉइंट स्वचालित रूप से उस दिशा में सेट हो जाएंगे। loco pilot केवल ट्रेन की गति को नियंत्रित कर सकता है या किसी समस्या के मामले में समस्या निवारण कर सकता है, लेकिन ट्रेन की दिशा नहीं बदल सकता। वह ट्रेन को चलाने के लिए केवल दिए गए सिग्नल का पालन करता है। क्या होगा यदि सिग्नल खतरे में है या लाल है और loco pilot ट्रेन को चलाने की कोशिश करता है? खतरे के सिग्नल के मामले में पॉइंट को खतरे पर सेट किया जाएगा, यानी यदि loco pilot ट्रेन को चलाता है तो ट्रेन पटरी से उतर जाएगी और दुर्घटना की संभावना होगी। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि ट्रेन चालकों को कैसे पता चलता है कि पटरियों पर किस तरफ जाना है। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।